Hello friends, welcome to life experience education. आज हम आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं RRB group D previous year question paper की जो मैथमेटिक्स सीरीज चल रही है उसका है क्लास नंबर सेकंड। और ये जो क्वेश्चन पेपर रहेगा RRB group D 27 September 2018 का शिफ्ट सेकंड का ये क्वेश्चन पेपर है। मिशन है हमारा क्या, Railway पार। और ये जो क्वेश्चन पेपर पूछा जाता है इस टाइप का इसमें वेटेज रहता है जो कि टोटल 100 मार्क्स कवर करता है, जिसमें कि मैथमेटिक्स का जो वेटेज है 25 मार्क्स का है और काफ़ी इजी ये पूछा जाता है। तो आइए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के साथ। Find the value of one raise to seven by nine plus five by twelve plus seven by eighteen, यानी कि इस वैल्यू इसका मान आपको ज्ञात करना है। तो इसको आप सिंपली लिख लेंगे one plus seven by nine plus five by twelve plus seven by eighteen. इसको आप, आप इजीली सॉल्व कर सकते हैं। इसमें एलसीएम क्या ले लेंगे आप, थर्टी सिक्स एलसीएम ले लीजिए। उसके बाद इनका आ, कर लीजिए तो ये टोटल बनेगा 57 और ये आप इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। ये आ जाएगा one plus nineteen by L twelve और ये आ जाएगा थर्टी वन बाई ट्वेल्व का आंसर, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं बिना किसी देरी के। 25 ये बोर्ड मास से आपको सॉल्व करना है। 75 माइनस ब्रैकेट में दिया गया है 96 minus eighteen divided by six minus fifty eight divided by five plus four into seventeen, इसकी वैल्यू आपको निकालना है। तो इसकी आप वी बोर्ड मोस आप इसमें लगाएंगे। अब वी बोर्ड मोस से दो से तीन क्वेश्चन बनते हैं इस वी बोर्ड मोस से। तो वी है वर्निकुलर वार, वी हो जाएगा ब्रैकेट जिसमें कि सबसे पहले सॉल्व किया जाता है छोटा ब्रैकेट, फिर इसके बाद मंझला ब्रैकेट और फिर है बड़ा ब्रैकेट। ये इस सॉल्व करने का ये है। उसके बाद आता है ऑफ, यानी कि ऑफ का मीन्स भी मल्टीप्लिकेशन हो जाता है, फिर डिवीजन, मल्टीप्लिकेशन, एडिशन और सब्सट्रैक्शन सबसे लास्ट में होगा। अब इसको आप कर लीजिए सिक्स थ्री या एटीन, थ्री टाइम्स ये चला जाएगा। तो ये छोटा ब्रैकेट हम पहले सॉल्व करेंगे तो ninety six minus three minus fifty eight, यानी कि नाइन्टी सिक्स में से आप कितना घटा दीजिए, सिक्सटी वन को आप करेंगे माइनस, तो ये बचेगा फाइव और ये बचेगा थ्री, तो थर्टी फाइव आ जाएगा। तो seventy five minus thirty five divided by five plus four into seventeen, तो ये बनेगी इक्वेशन। अब फाइव सेवन जा थर्टी फाइव ये आ जाएगा और इसको आप मल्टीप्लाई कर लीजिए, ये आ जाएगा सेवनटीन फोर जा सिक्सटी एट प्लस ये हो जाएगा और माइनस सेवेंटी फाइव। इसको कैलकुलेट करिएगा आप तो ये कितना आ जाएगा, वन थर्टी सिक्स ये आ जाएगा करेक्ट आंसर, यानी कि सेकंड इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, ये One point zero zero four minus करना है पॉइंट फोर को, ये किसके बराबर होगा, तो इसको आप पॉइंट के नीचे जमा लीजिए, ये हो जाएगा पॉइंट फोर। अब इसको माइनस करिए आप, तो ये हो जाएगा फोर जीरो, टेन में से फोर जाएगा सिक्स और ये हो जाएगा जीरो, यानी कि zero point six zero four इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। थर्ड इसका हो जाएगा correct answer. Question number fourth है square square root of double eight three six, इसका आपको स्क्वायर रूट निकालना है डबल एट थ्री सिक्स। अब इसका आप पेयर बना लीजिए तो थर्टी सिक्स यानी कि यूनिट डिजिट सिक्स किस में आएगा, तो एक तो फोर में आ जाएगा और एक आ जाएगा सिक्स में, तो यूनिट डिजिट से आप यहाँ पर एलिमिनेट नहीं कर सकते हैं इसमें। और ये जो सेकंड पेयर है 88, ये किसके स्क्वायर के पास में आएगा, तो 89 का स्क्वायर 81 होगा और 10 का स्क्वायर 100 होगा, इन दोनों के बीच में आएगा 88। और किसके पास में आएगा, 81 के सबसे पास में है, यानी कि 94 बनेगा या फिर 96 बनेगा, इन दोनों में से करेक्ट आंसर बनेगा। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर्थ का, 94 का जो स्क्वायर होगा डबल एट थ्री सिक्स होगा, यानी कि फर्स्ट इसका हो जाएगा correct answer. Question number fifth है the product of two number is 55, if one of the number is 2.50 what is the other number is, यानी कि दो संख्याओं का गुणनफल दिया गया है पचपन, यदि संख्याओं में से एक संख्या क्या है 2.5 है तो दूसरी संख्या क्या होगी। तो देखिए गुणनफल दिया गया है यानी कि a इंटू बी दिया गया है क्या 55, उनमें से एक संख्या आपको गिवन है 2.5 और दूसरी संख्या आपको कैलकुलेट करना है, तो आप इजीली इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। ये हो जाएगा 55 अपॉन 2.5, ये पॉइंट हटाइए, यहाँ पर ज़ीरो बढ़ेगा, पच्चीस दूनी पचास, पाँच हो जाएगा पच्चीस दूनी पचास, यानी कि ट्वेंटी टू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, सेकंड हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, फिर से वर्नाकुलर बार से ये भी बॉडमॉस से आया, तो सबसे पहले वर्नाकुलर बार हम कैलकुलेट करेंगे, मतलब कि इसको एलिमिनेट करेंगे, तो ट्वेंटी वन माइनस ट्वेंटी टू यानी कि माइनस का वन बचेगा यहाँ से, उसके बाद ये माइनस पहले से है ऑलरेडी तो ये प्लस हो जाएगा, यानी कि ट्वेंटी सिक्स यहाँ से बन जाएगा ट्वेंटी सिक्स, फिर टू माइनस हो जाएगा ट्वेंटी एट माइनस ट्वेंटी सिक्स तो टू यहाँ से बचेगा, फिर ट्वेंटी सेवन यहाँ से बचेगा और ट्वेंटी सेवन माइनस थर्टी करना है यानी कि थ्री बचेगा लास्ट में आंसर, तो फर्स्ट इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। इजीली क्वेश्चन बनते हैं ये जो भी बॉडमॉस से बनते हैं, दो से तीन क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं RRB Group D में, तो आप इसको सॉल्व करके प्रैक्टिस इसका जरूर करिए क्योंकि बहुत ही सिंपल क्वेश्चन ये पूछे जाते हैं। आंसर हो जाएगा फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए फिर से आया है 129 डिवाइडेड बाई ये दिया गया है, तो सबसे पहले फिर से हम क्या करेंगे भी बोडमोस, तो सबसे पहले आप क्या सॉल्व करेंगे, वर्निकुलर बारी करेंगे, तो ये 33 हो जाएगा, थर्टी थ्री। अब इसको डिवाइड कर दीजिए, थर्टी थ्री फोर जा आ जाएगा वन थर्टी टू, यानी कि फोर ये आ जाएगा, इसमें से फोर माइनस होगा यानी कि थर्टी वन आ जाएगा। ये छोटा ब्रैकेट सॉल्व होके तो अब हम पूरा इक्वेशन लिखें, वन ट्वेंटी नाइन डिवाइडेड बाय ये बड़ा ब्रैकेट है फोर्टी सिक्स माइनस मझला ब्रैकेट ninety three divided by thirty one. तो ये अब क्वेश्चन इक्वेशन बची है हमारी। तो अब यहाँ से देखिए आप थ्री टाइम्स ये चला जाएगा, यानी कि थ्री इसमें से माइनस होगा फोर्टी सिक्स में से, तो कितना बचेगा फोर्टी थ्री बचेगा। तो one twenty nine divided by forty three और ये चला जाएगा कितनी बार, तीन बार ये चला जाएगा, तो ये आ जाएगा करेक्ट आंसर थ्री, यानी कि सेकंड इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। देख लीजिए इजीली हम सॉल्व कर सकते हैं इन क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्यूब रूट दिया हुआ है, यानी कि इसका आप निकालेंगे तो पॉइंट थ्री हो जाएगा, क्यूब रूट है, और ये आ जाएगा पॉइंट टू, यानी कि वन थ्री बाई टू हो जाएगा, यानी कि वन पॉइंट फाइव इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। थर्ड हो जाएगा correct answer. Question number ninth है, Aman buy five pens for one rupees and sells four for one rupees, find his gain percent. यानी कि अमन क्या कर रहा है, एक रुपए में चार पेन को वो खरीद रहा है, पांच पेन सॉरी खरीद रहा है, और फिर एक रुपए में ही वो चार पेन को बेच रहा है। ये पेन नंबर ऑफ पेन है, तो इनको आप इक्वल कीजिए, यानी कि जो क्वांटिटी है उनको इक्वल कीजिए। यहाँ पे फोर का मल्टीप्लाई कीजिए और यहाँ पे फाइव का मल्टीप्लाई कीजिए, यानी कि फोर रुपीज़ में वो ट्वेंटी पेन खरीदता है और फिर उनको पाँच रुपये में बेच देता है ट्वेंटी पेन को ही। तो यहाँ पर क्वांटिटी सेम हो गई, कॉस्ट प्राइस क्या हो जाएगा फोर रुपीज़ और सेलिंग प्राइस क्या हो जाएगा आपका फाइव रुपीज़, यानी कि एक का वो प्रॉफिट कर रहा है किसके रिस्पेक्ट में, कॉस्ट प्राइस यानी कि फोर के रिस्पेक्ट में इंटू हंड्रेड, तो ये कितना आ जाएगा twenty five percent, twenty five percent इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। यानी कि वो लाभ प्रतिशत याद करना था, तो वो लाभ प्रतिशत क्या है, गेन परसेंट क्या है, ट्वेंटी फाइव परसेंट है। थर्ड हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, after buying a toy four rupees one thirty two rupees, Sabir manage to sell it at a profit of fifteen percent, the selling price of the toy was, यानी कि एक सौ बत्तीस रुपये में एक खिलौना खरीदने के बाद सबीर इसे पंद्रह परसेंट के लाभ पर बेचने में कामयाब रहा। खिलौने का विक्रय मूल्य आपको बताना है। तो देखिए पंद्रह परसेंट, पंद्रह परसेंट यानी कि पंद्रह बटे सौ, पाँच थ्री पंद्रह, पाँच दूनी दस, बीस, यानी कि तीन बटे बीस आएगा। यानी कि यदि ये कॉस्ट प्राइस है और ये प्रॉफिट है तीन का, तो सेलिंग प्राइस क्या हो जाएगा, सेलिंग प्राइस हो जाएगा ट्वेंटी और सेलिंग प्राइस क्या हो जाएगा यहाँ पर twenty three, twenty plus three, twenty three selling price हो जाएगा। अब ये ट्वेंटी जो रेशो है ये किसके बराबर है, क्योंकि उसने एक सौ बत्तीस रुपये का खरीदा है, यानी कि ट्वेंटी रेशो हम बात करें तो ये एक सौ बत्तीस का है। तो आप एक रेशियो की वैल्यू यहाँ से निकाल सकते हैं one thirty two upon twenty, तो यहाँ पर पॉइंट लगा दीजिए और टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व और टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, सिक्स पॉइंट सिक्स के बराबर है। तो अब आपको कॉस्ट प्राइस निकालना है, यानी कि विक्रय मूल्य निकालना है, जो कि क्या है तेईस रेशो के बराबर है। तो तेईस रेशो यानी कि और एक रेशो की वैल्यू कितनी है सिक्स पॉइंट सिक्स, तो यहाँ से आप इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं, ये आ जाएगा one fifty one point eight zero, यानी कि सेकंड इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। रेशो से भी आप कैलकुलेट कर सकते हैं इजीली और वैसे भी डायरेक्ट आप कर सकते थे इसको। तो सेकंड हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Find the population of city after two years which is at present twelve lakh if the rate of interest rate of increase is four percent, यानी कि दो साल बाद किसी शहर की जनसंख्या ज्ञात कीजिए जो वर्तमान में बारह लाख है, अगर वृद्धि की दर चार परसेंट हो। तो वृद्धि की दर चार परसेंट है, यानी कि चार परसेंट यानी कि कितना हो जाएगा आपका चार बटे सौ, यानी कि इसको यदि कैलकुलेट करें तो ये हो जाएगा वन बाई ट्वेंटी फाइव। अब रेशो से आपको करना है तो ट्वेंटी फाइव प्रेजेंट में है, इंक्रीज कितनी हो रही है, एक इंक्रीज हो रही है यानी कि ट्वेंटी सिक्स, और फिर सेकंड ईयर में भी ट्वेंटी फाइव से ट्वेंटी सिक्स इंक्रीज हो रही है। तो यहाँ पे आप कंप्लीट सिक्स ट्वेंटी फाइव और सेकंड रेशो आपका क्या आ जाएगा सिक्स सेवेंटी सिक्स आ जाएगा। यदि आपको दूसरी मेथड से करना है तो ट्वेल्व लाख और इंक्रीज हो रहा है यानी कि वन ज़ीरो फोर अपॉन हंड्रेड, ठीक है, फोर परसेंट का इंक्रीमेंट हो रहा है तो ये आ जाएगा स्क्वायर। तो इससे भी आप फाइंड कैलकुलेट कर सकते हैं। और यहाँ से आपको करना है तो six two five equals to five twelve lakh के बराबर आप कर दीजिए, ट्वेल्व लाख यानी कि इसकी वैल्यू ये हो जाएगी। अब एक रेशियो की वैल्यू यहाँ से कैलकुलेट कर लीजिए आप, और एक रेशियो की वैल्यू जो आएगी वन नाइन टू ज़ीरो और इसको सेवन सिक्सटी सिक्स में से इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये आ जाएगा, क्या आंसर आ जाएगा इसका, फर्स्ट इसका आंसर करेक्ट आ जाएगा, यानी कि one two nine seven nine two zero इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर, फर्स्ट हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। At six percent simple interest per annum a certain sum yields a total amount of three two two eight at the end of five raise to three by four years, what was the sum invested, यानी कि छः प्रतिशत प्रति वर्ष साधारण ब्याज पर पाँच सही तीन बटे चार वर्ष के अंत में एक निश्चित राशि कुल रुपए कितना है तीन हज़ार दो सौ अट्ठाईस रुपये प्राप्त होती है, क्या निवेश किया गया था।
यानी कि आपको प्रिंसिपल निकालना है, यानी कि मूलधन इसमें निकालना है। यदि टोटल अमाउंट की बात हम करें तो जो टोटल अमाउंट होगा वो किसके बराबर होगा, प्रिंसिपल प्लस जो भी सिंपल इंटरेस्ट वो आएगा कितने ईयर्स में, five raise to three by four years में। अब यहाँ पर हम P plus simple interest, interest क्या होगा, मूलधन गुणित दर गुणित समय बटा सौ, यानी कि यहाँ से आप कैलकुलेट कर सकते हैं one plus R T upon hundred, और ये अमाउंट होगा कितने, थ्री टू टू एट के बराबर। अब आर दिया हुआ है सिक्स परसेंट और टी दिया हुआ है आपको five raise to three by four, यानी कि पाँच को बीस और तेईस बटे चार ये दिया हुआ है। इसमें आप वैल्यू पुट कर दीजिए थ्री टू टू एट और ये हो जाएगा P into one plus six into twenty three by four upon hundred. अब इस वैल्यू को आपको कैलकुलेट करना है, यानी कि ये, ये हो जाएगा फोर नीचे जाके फोर हंड्रेड हो जाएगा और इधर आ जाएगा फोर हंड्रेड, तो ये फोर हंड्रेड इस तरफ मल्टीप्लाई हो जाएगा इंटू फोर हंड्रेड और ये पूरा डिवाइड में आ जाएगा, यानी कि four hundred plus twenty three into six, तो ये कितना आ जाएगा four hundred plus one thirty eight. अब इसको आप कैलकुलेट कीजिएगा तो ये आ जाएगा ट्वेंटी फोर हंड्रेड के बराबर, यानी कि ए इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। क्या निवेश किया गया था, ट्वेंटी फोर हंड्रेड इसमें निवेश किया गया था और ये इतना अमाउंट आपको प्राप्त हुआ है। फर्स्ट हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है A can complete a task alone in nine days, यानी कि जो ए कोई है वो नौ दिन में एक कार्य को कंप्लीट करता है। वहीं बोला गया है बी, बी कितने दिन में करता है, थर्टीन पॉइंट फाइव डेज में, थर्टीन पॉइंट फाइव डेज में, यानी कि इसको कैलकुलेट करें हम तो ट्वेंटी सेवन बाई टू डेज में ये कंप्लीट करता है। फिर उसके बाद बोला गया है कि टुगेदर विद सी, यानी कि A plus B plus C ये तीनों ही मिलकर कितने चार दशमलव पाँच दिन में, यानी कि नौ बटे दो दिनों में कंप्लीट करते हैं। फिर बोला गया है if C and D together can complete the task in eighteen days, यानी कि सी प्लस डी जो है अट्ठारह दिन में किसी काम को कंप्लीट करते हैं। Then how many days will D need to complete the task by herself, तो ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो आप इनका एलसीएम ले लीजिए, तो एलसीएम कितना आ जाएगा फिफ्टी फोर इसका आ जाएगा एलसीएम, यानी कि जो न्यूमरेटर में है उनका आप एलसीएम ले लीजिए और इसको डिनोमिनेटर को आप छोड़ दीजिए। अब इसका एफिशिएंसी आप देखेंगे तो ए का एफिशिएंसी क्या हो जाएगा सिक्स, बी का कितना हो जाएगा टू टाइम्स जाएगा और टू इसमें मल्टीप्लाई होगा ये वाला टू, तो ये आ जाएगा फोर एफिशिएंसी इसकी, और इनकी आ जाएगी कितनी की, इसकी आ जाएगी ट्वेल्व की, और सी और डी की आ जाएगी क्या थ्री एफिशिएंसी। अब आपको डी का वैल्यू कैलकुलेट करना है, यानी कि twelve A plus B plus C का है ट्वेल्व उसमें से ए प्लस बी आप माइनस कर दीजिए तो सी का बचेगा उसमें, तो ये टेन माइनस हो जाएगा और फिर ये आ जाएगा टू, किसकी वैल्यू आ जाएगी टू, एफिशिएंसी सी की, और उसमें से डी को आपको निकालना है और सी प्लस डी की वैल्यू कितना है थ्री है, तो डी की कितनी बचेगी, डी की बचेगी वन, तो डी की एफिशिएंसी वन यानी कि डी की एफिशिएंसी वन है और टोटल वर्क कितना है फिफ्टी फोर, यानी कि फिफ्टी फोर डिवाइडेड बाय वन, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी फिफ्टी फोर डेज। डी की जो डी कितने दिन में पूर्ण करने पूर्ण करेगा कार्य को, फिफ्टी फोर डेज में खत्म करेगा, यानी कि थर्ड इसका हो जाएगा correct answer. Time and work से एक ना एक क्वेश्चन जरूर बनते हैं, दो से तीन क्वेश्चन बनते हैं यहाँ पर, तो थर्ड हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है Samar can cover three fifth of the distance covered by Swapnali in fifth by five by seventh of the time taken by the latter, यानी कि जो है समर है ये थ्री फिफ्थ कंप्लीट करता है और वो किसके बराबर होगा, जो स्वप्निल है, स्वप्निल है उसके फाइव बाय सेवन्थ के ये बराबर होगा। ठीक है, अब बोला गया है कि Swapnil takes forty two minutes to complete the journey, how many minutes would it take Samar to cover the same distance, यानी कि स्वप्निल यदि किसी कार्य को बावन बयालीस मिनट में करता है, फोर्टी टू मिनट में कंप्लीट करता है, तो ये हम समर और स्वप्निल का यदि रेशो हम कैलकुलेट करें तो five by seven into five upon three, तो ये आ जाएगा twenty five upon twenty one, ये रेशो आ जाएगा इसका। अब स्वप्निल का इन्होंने दिया गया है कि फोर्टी टू मिनट में करता है, यानी कि समर का वैल्यू हम निकालें यहाँ से तो twenty five upon twenty one into forty two minute में करता है, तो सात दूनी चौदह, सात तीन इक्कीस, यहाँ से कैलकुलेट हो जाएगा सात सात छिंग बयालीस है ना, तीन दूनी छः यानी कि पच्चीस दूनी पचास, तो फिफ्टी मिनट जो लेगा वो लेगा समर, यानी कि थर्ड इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर, थर्ड हो जाएगा करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टीन क्वेश्चन है, Paulson belongs to town A, एक लड़का है पॉल्सन, वो बिलोंग्स कर रहा है टाउन ए से, यहाँ पे लिख देते हैं पी से डिनोट करते हैं, और Robson belongs to town B, they started journey together, यानी कि एक दूसरे की जगह ये आप आपस में आ रहे हैं, ये रॉबसन है और ये जो डिस्टेंस है ये कवर करते हैं towards each other towns following the same route at the same time. They meet somewhere on the way and continue with their journey. After meeting Robson, Paulson takes another two hours, यानी कि यहाँ पर मान लीजिए ये दोनों मिलते हैं और उसके बाद जो पॉल्सन है ये कितना टाइम ले रहा है, टू आवर्स और ले रहा है यहाँ तक पहुँचने पर, बी टाउन तक पहुँचने के लिए। वहीं बोला गया है Robson takes another four point five year या फोर पॉइंट फाइव आवर्स, चार दशमलव पाँच घंटे कौन ले रहा है, रॉबसन ले रहा है। कहाँ पर पहुँचने पर, पॉल्सन टाउन के यहाँ पहुँचने पर, यानी कि यहाँ पर पहुँचने के लिए। If Robson travel at the speed of thirty kilometre per hour, thirty kilometre per hour ये स्पीड दी रही है और पॉल्सन की स्पीड इसमें पूछा गया है। तो स्पीड आप देखिए तो S A upon S B का रेशो होगा, ये क्या हो जाएगा, under root P upon T A के बराबर, यानी कि ये वैल्यू जो है वो कितनी हो जाएगी। यदि हम यहाँ पर देखें तो जो एस पी है, पॉल्सन का स्पीड है ए टाउन से, और ये जो स्पीड है एस रॉबसन का स्पीड है बी टाउन से, और ये हो जाएगा टी ए वैल्यू और ये हो जाएगा टी बी, और ये एस ए यानी कि जो एस ए है ये हमें कैलकुलेट करना है। एस बी कितना है, थर्टी किलोमीटर पर आवर है, और ये दिया हुआ है टी बी, टी बी है फोर पॉइंट फाइव और टी ए है क्या टू। तो यहाँ से आप कैलकुलेट कर लीजिए टू पॉइंट टू फाइव ये आ जाएगा, यानी कि फिफ्टीन का स्क्वायर होता है टू ट्वेंटी फाइव, यानी कि वन पॉइंट फाइव का स्क्वायर होगा टू पॉइंट टू फाइव, ठीक है। तो ये आ जाएगा आपका वन पॉइंट फाइव, तो थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन और थ्री वन ज़ा थ्री और फोर, यानी कि फोर्टी फाइव यहाँ से वैल्यू इसकी आ जाएगा फोर फिफ्टी, यानी कि फोर्टी फाइव पॉइंट ज़ीरो जो आ जाएगी पॉल्सन की वैल्यू आ जाएगी, यानी कि थर्ड इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की तरफ बढ़ते हैं। Twelve year ago Raman's age was six years more than half the age of his mother, यानी कि बारह साल पहले कोई रमन था, उसकी वैल्यू उसकी मदर की हाफ थी, और यानी कि six year more plus six year. अब बोला गया है six year from now Raman's mother will be one point five times as old as Raman, what is the Raman present age. यानी कि यदि सिक्स ईयर पहले पूछा गया है, यहाँ से इसकी वैल्यू कैलकुलेट आप कर लीजिए तो टू आर इक्वल्स टू हो जाएगा एम प्लस ट्वेल्व, एक इक्वेशन यहाँ से बन जाएगी आपकी। अब बोला गया है कितना, अब यहाँ पे बोला है बारह साल पहले, बारह साल पहले और सिक्स ईयर नाउ, यानी कि टोटल जो ईयर हो जाएगा वो एटीन ईयर हो जाएगा, यानी कि और वन पॉइंट फाइव यानी कि थ्री बाई टू जो है इसका एज हो जाएगा रमन का, ठीक है। और ये किसके वैल्यू के बराबर हो जाएगा, उसकी मदर की वैल्यू के बराबर। तो यहाँ से आप कैलकुलेट कर लीजिए थ्री आर plus fifty four equals to two m plus thirty six, यानी कि ये वैल्यू आ जाएगी three r minus two m minus eighteen. और सेकंड वैल्यू हमें दी गई है, ये इक्वेशन यहाँ पे पुट कर दीजिए, two r minus m equals to twelve. तो यहाँ से कैलकुलेट आप कर लीजिए, माइनस कर दीजिए इन दोनों को, तो ये हो जाएगा माइनस, तो ये कैल टू का इंटू करके माइनस कर दीजिए टू, और ये हो जाएगा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर हो जाएगा। तो ये वैल्यू कैंसिल आउट हो जाएगी, माइनस आर इक्वल्स टू आ जाएगा माइनस कितना आ जाएगा माइनस फोर्टी टू, यानी कि आर इक्वल्स टू आर की एज आ जाएगी forty two years, forty two years आ जाएगी आर की एज। अब उसने बोला है ट्वेल्व ईयर, यानी कि बारह साल पहले, यानी कि इसमें फोर्टी टू प्लस ट्वेल्व ईयर हो जाएगा, यानी कि फिफ्टी फोर जो वैल्यू आ जाएगी ये आ जाएगी रमन की वर्तमान आयु, यानी कि सेकंड इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, thirteen barrels of wine fill a tank when the capacity of each barrel is fifty one litre, यानी कि ईच बैरल की कैपेसिटी जो है फिफ्टी वन लीटर की है और ये तेरह बैरल्स लेता है भरने में, यानी कि टोटल जो हो जाएगा कितना इसमें आएगा, तो सिक्स सिक्सटी थ्री टोटल लीटर्स इसमें आएगा। अब बोला गया है how many barrels will needed to fill the same tank if the capacity of each barrel is seventeen litre, यानी कि एक ही टैंक को भरने के लिए, सेम टैंक को भरने के लिए कितने बैरल की आवश्यकता होगी यदि प्रत्येक बैरल की क्षमता अब कितनी हो गई है सत्रह लीटर, यानी कि सिक्स सिक्सटी थ्री आपको भरना है और ईच बैरल की कैपेसिटी हो, हो चुकी है अब सत्रह लीटर, तो इसको आप कैंसिल आउट कर दीजिए थ्री नाइन, यानी कि थर्टी नाइन टाइम्स ये चला जाएगा, यानी कि सेकंड इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर, यानी कि थर्टी नाइन बैरल्स लगेंगे यदि सेवनटीन लीटर पर बैरल इसकी कैपेसिटी है तो इसको भरने के लिए, टैंक को भरने के लिए, तो सेकंड इसका हो जाएगा correct answer. Question number eighteen है, Srinath switch on a bulb at one forty four forty one hours and switch off on the same day eleven thirty five और थर्टी फाइव आवर्स पर। How for how long was the bulb is switched on mode, यानी कि आपको इसीलिए इसको कैलकुलेट करना है, यानी कि दो से आप मान लीजिए तो दो से ग्यारह तक ये कितना हो जाएगा नाइन आवर्स हो जाएगा, और ये लगभग फिफ्टीन मिनट पहले और थर्टी फाइव मिनट बाद, तो थर्टी फाइव और फिफ्टीन यानी कि ये हो जाएगा फोर, यानी कि फिफ्टीन मिनट के आसपास, यानी कि नाइन आवर फिफ्टीन मिनट के आसपास इसका आंसर आएगा, यानी कि थर्ड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, it was Monday on fifth February 2018, what was the day of the week on fifth February 2009, यानी कि पाँच फरवरी 2018 को सोमवार था, तो पाँच फरवरी 2009 को सप्ताह का कौन सा दिन था? तो आप इजीली काउंट कर सकते हैं, 2009 से 10 तक एक आएगा, 11 में एक आएगा, 12 में कितना आ जाएगा, दो लीप ईयर आ जाएगा, यानी कि 336 जो लीप ईयर होगा 336 डे होंगे उसमें, और दो जो नंबर ऑफ काउंट आएंगे सेवन से इसको कैलकुलेट करेंगे तो ये आ जाएगा टू, रिमाइंडर बचेगा इसका। फिर थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन और सिक्सटी में फिर से दो आ जाएंगे, एटीन और नाइनटीन में वन रहेगा, एटीन तक ही रहेगा। यानी कि ये देखिए आप चार, पाँच, छः और सात ये तो कैंसिल आउट हो जाएंगे, यानी कि चार बचेगा। यानी कि मंडे था, मंडे माइनस फोर आप कर दीजिए, मंडे माइनस फोर, यानी कि थर्सडे से आप चलेंगे तो फ्राइडे, सैटरडे, संडे और मंडे, यानी कि थर्सडे दिन रहा होगा जब पाँच फरवरी दो हज़ार नौ था तब। तो फोर्थ इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है सेवन नाइन्थ, यानी कि सात बटे नौ ninth of my current age is same as the five ninth of that of one my cousins, यानी कि माई एज ये दी गई है five by six of cousin age के बराबर। तो यहाँ से रेशो आप निकाल दीजिए माई एज और कजिन का एज का, तो ये आ जाएगा थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, और यहाँ पर आ जाएगा फिफ्टीन अपॉन फोर्टीन। मेरी एज दी गई है और कजिन की एज दी गई है, उनका रेशो आपने कैलकुलेट कर दिया है फिफ्टीन बाय फोर्टीन। अब बोला गया है thirty nine years ago my age was twice his age, यानी कि थर्टी नाइन ईयर पहले, उनतीस साल पहले मेरी उम्र उसकी उम्र से दुगनी थी। उनतीस साल पहले यानी कि माइनस थर्टी नाइन कर दीजिए यहाँ पर, दोनों का माइनस थर्टी नाइन, और उसकी उम्र दुगनी थी, यानी कि मेरी उम्र जो है उसकी उम्र की दुगनी थी, मेरी उम्र जो है उसकी उम्र की दुगनी थी, यानी कि टू ऑफ कजिन एज। तो फिर से आप इसका रेशो कैलकुलेट कर लीजिए, टू रेशो वन इसका रहेगा, टू रेशो वन। अब इसको आप कैलकुलेट करिए तो यहाँ पर आएगा फिफ्टीन, यहाँ आ जाएगा ट्वेंटी एट, यानी कि twenty eight minus fifteen equals to ये रेशो में आ जाएगा थर्टी माइनस टू, आप थर्टी नाइन कॉमन लीजिए, टू माइनस वन यानी कि थर्टी नाइन यहाँ पर आ जाएगा। अब ये जो कैलकुलेट करेंगे एट और फाइव यानी कि थर्टीन जो रेशो है वो आ जाएगा थर्टी नाइन के, और एक रेशो बराबर आ जाएगा कितना, थ्री, एक रेशो बराबर थ्री आ जाएगा, यानी कि माई एज यानी कि थ्री इंटू फिफ्टीन यानी कि फोर्टी फाइव आ जाएगी, और कजिन की एज कितनी आ जाएगी फोर्टीन इंटू थ्री। तो ये आप कैलकुलेट कर लीजिए। और इसमें पूछा गया है मेरी वर्तमान आयु, यानी कि ये हो जाएगी वर्तमान आयु पैंतालीस साल, यानी कि फोर्थ इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। वहीं पूछा हुआ होता कजिन की वर्तमान आयु तो फोर्टीन इंटू थ्री, चौदह दूनी अट्ठाईस, चौदह दूनी बयालीस, यानी कि फोर्टी टू ईयर्स हो जाती। तो फोर्थ हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है Naveen and Shantanu have a total of rupees one forty seven, यानी कि रम जो नवीन है और शांतनु है, नवीन एंड शांतनु जो है इनके बीच तो रुपीस दिए गए हैं वन फोर्टी सेवन है। शांतनु एंड अबनी के बीच में 173 between them and Abani and Nabeen have 150 rupees between them. How much money does Nabeen have? ये पूछा गया है। यानी कि तीनों को आप टोटल कर दीजिए तो टू टाइम्स आ जाएगा अबनी प्लस नबीन प्लस शांतनु, ये वैल्यू आ जाएगी कितनी, आपको सबको ऐड कर दीजिए तो ये आ जाएगा सेवन थ्री टेन, यानी कि ज़ीरो वन यहाँ पर आ जाएगा और दस और सत्रह एक हासिल फिर से आ जाएगा और चार सौ सत्तर, चार सौ सत्तर आ जाएगा, करेक्ट है, चार सौ सत्तर आ जाएगा यहाँ पर। अब इन तीनों की आप वैल्यू निकाल लीजिए, अबनी प्लस नबीन प्लस शांतनु, ये आ जाएगी फोर सेवेंटी अपॉन टू, यानी कि ये आ जाएगा two thirty five, two thirty five आ जाएगा। अब पूछा किसका गया है, नबीन के पास कितना है, तो नबीन के पास कितना है, अबनी प्लस जो शांतनु है इनका आप माइनस कर दीजिए, यानी कि वन सेवेंटी थ्री इसमें से माइनस कर दीजिए तो टू और ये आ जाएगा सिक्स, सिक्सटी टू रुपीज़ जो है वो किसके पास है, नबीन के पास है, यानी कि सेकंड इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इक्वेशन दी गई है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, c x square plus b x plus c equals to zero, find the ratio b raise to c if the given equation has equal roots. यानी कि द्विघात समीकरण एक दिया गया है c x square plus b x plus c equals to zero और अनुपात बी रेस टू सी आपको याद करना है। दिए गए समीकरण के मूल क्या है, समान है। समीकरण के मूल इक्वल रूट्स होंगे, यानी कि d इक्वल्स टू जीरो और d क्या है, b square minus four a c, ये है d और इसकी वैल्यू जीरो के बराबर होगी। यहाँ पर जो इक्वेशन जो बनती है a x square plus b x plus c equals to zero से ये इक्वेशन बनती है। b की वैल्यू क्या हो जाएगी, यहाँ पर b हो जाएगी b square minus four, a की वैल्यू c है और c की वैल्यू c है, यानी कि c square equals to zero, यानी कि b square equals to four c square आ जाएगा और b की वैल्यू क्या आ जाएगी, टू सी आ जाएगी b की वैल्यू। तो b रेस टू सी आपसे पूछा गया है, यानी कि टू रेशो वन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि सेकंड इसका हो जाएगा correct answer. Question number twenty third है, फिर से क्वाड्रेटिक इक्वेशन दिया गया है, if x square plus k x plus three k equals to zero है, has no solution, then the value of k will satisfy. यानी कि यदि x square plus k x plus three k equals to zero है और इसका कोई हल नहीं है तो k का मान क्या होगा, तो d क्या हो जाएगा, b square minus four a c, यानी कि k square minus four a one हो जाएगा। c कितना हो जाएगा, थ्री के, यानी कि k square minus twelve k, और इसकी वैल्यू जो होना चाहिए लेस देन जीरो, यानी कि d लेस देन जीरो होगा तब कोई सॉल्यूशन नहीं होगा, यानी कि k की वैल्यू जो होगी k माइनस ट्वेल्व वो लेस देन जीरो, यानी कि k की वैल्यू जो होगी जीरो से लेकर बारह के बीच में होगी, यानी कि सेकंड इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। अच्छा क्वेश्चन था, क्वाड्रेटिक क्वेश्चन से क्वेश्चन जरूर बनते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है from the top of a platform seventy metre height, यानी कि कोई प्लेटफॉर्म दिया गया है उसका जो हाइट दिया गया है सेवनटीन मीटर है।
द एंगल ऑफ एलिवेशन, यानी कि कोई एंगल इस टाइप से आपको दिया गया है, of the top of the tower, tower के टॉप से दिया गया है, यानी कि ये जो एंगल है was 30 degree. If the platform was positioned, यानी कि जो प्लेटफॉर्म है वो पोजीशन है कहाँ पर, इतने मीटर दूरी पर, यानी कि 50 root three metre away from the tower, यानी कि ये जो टावर है, टावर का पॉइंट है, लोअर पॉइंट है, बेस है, ये टावर का पीक पॉइंट है, यहाँ से ये 50 रूट थर्टी दी गई है। तो how tall was the tower, यानी कि ये 17 मीटर तो ऑलरेडी है और ये एच आपको निकालना है, तो एच प्लस 17 ये जो हो जाएगा ये टोटल टावर की लेंथ हो जाएगी। तो ये 15 रूट थ्री यहाँ पर है तो यहाँ पर भी होगा 30 डिग्री। आप यहाँ से इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं टेन थर्टी, टेन थर्टी यानी कि एच अपॉन फिफ्टी रूट थ्री, और टेन थर्टी क्या होगा, वन बाई रूट थ्री होगा, और एच अपॉन फिफ्टी रूट थ्री, तो रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल आउट हो जाएगा और एच की वैल्यू आ जाएगी 50 मीटर। तो आप ये शॉर्ट ट्रिक से हमेशा याद करिए, यहाँ पर यदि 30 होगा, 30 डिग्री होगा तो इसके सामने वाली भुजा जो होगी क्या होगी, ए होगी, और ये जो 60 है इसकी सामने वाली भुजा जो होगी उसकी वैल्यू हमेशा ए रूट थ्री के बराबर होगी, यानी कि ए यदि 50 है तो ये रूट थ्री क्या होगा, 50 रूट थ्री ही होगा हमेशा। ये आपको याद ही रखना है। इतना करने के लिए आप टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, इतना तीन स्टेप करने के लिए डायरेक्ट यदि फिफ्टी रूट थ्री है तो ये डायरेक्ट 50 आ जाएगी, या फिर ये 50 है तो ये 50 रूट थ्री आ जाएगी। ये डायरेक्ट आपको याद रखना होगा। जितने ज़्यादा आप चीज़ें याद रखेंगे उतना ज़्यादा आपका कैलकुलेशन फास्ट होगा। ये 50 है प्लस 17 ये जो दी गई थी तो उसका हाइट है तो प्लस 17 कर दीजिए तो ये आ जाएगा 67 मीटर टोटल टावर की हाइट आ जाएगी, यानी कि फोर्थ इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। लास्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी फिफ्थ है, प्रज्ञा ने 15 परीक्षणों में औसतन 24 अंक प्राप्त किए हैं। प्रज्ञा है कोई, उसने 15 परीक्षण हुए थे उसमें जो औसतन आया उसका एवरेज आएगा 24 आया, और जेरेन जो है, जेरेन जरीन है वो 23 अंक उसका औसतन आया और उसने, उन्होंने केवल 12 परीक्षण ही किए हैं। अब प्रत्येक परीक्षा का जो मैक्सिमम मार्क है 30 मार्क्स दिया हुआ है, और कम से कम जरीन को 3 परीक्षणों में से किसी एक में स्कोर करने के लिए अभी भी प्रज्ञा के प्रदर्शन से मेल खाने का मौका है। यानी कि प्रज्ञा की हम बात करें तो 15 उसने टोटल परीक्षण किए हैं और 24 उसका एवरेज है, औसत है। तो ये टोटल जो वैल्यू आएगी इसकी ये कितनी आ जाएगी, ये आ जाएगी 360। 360 टोटल मार्क्स प्रज्ञा ने अटेंड किए हैं 15 परीक्षण में। अब बात करें जरीन ने अब तक कितने करी हैं, 12 इंटू ट्वेंटी थ्री, यानी कि अभी तक 276 मार्क्स जरीन ने हासिल किए हैं, यानी कि इसमें से आप माइनस कर दीजिए 276, तो ये आ जाएगा कितना, ये आ जाएगा 84, 84 मार्क्स और प्राप्त करना है कितने में, तीन में, यानी कि 84 का एवरेज हम काउंट करें तो ये आ जाएगा थ्री टू जा सिक्स और ये आ जाएगा थ्री एट जा, यानी ट्वेंटी एट के एवरेज से लाना है इसको। अब मैक्सिमम आप, उसने बोला है कम से कम एक में कितना स्कोर करे, यानी कि मैक्सिमम थर्टी कर सकता है, सेकंड में थर्टी कर सकता है और लास्ट में जो बचेगा वो कितना बचेगा, एटी फोर लाने के लिए ट्वेंटी फोर बचेगा, यानी कि कम से कम पूछा गया है तो कम से कम चौबीस मार्क्स एक में उसको लाना होगा और बाकी दो में फिर वो थर्टी थर्टी लाना होगा। इस तरीके से ये कैलकुलेट कर सकते हैं। यदि 24 से कम आएगा तो वो इसके एवरेज से मैच नहीं कर पाएगा, क्योंकि 23 पहले उसका एवरेज है। अब उसको 24 लाने के लिए एवरेज मिनिमम एक में 24 लाना होगा और दो में फिर 30 30 ही लाना होगा यदि एक में मिनिमम लाता है तो। तो सेकंड इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर 24। अच्छा क्वेश्चन है। ये था आज की सीरीज का हमारा लास्ट क्वेश्चन। लेक्चर आपको पसंद आए तो लाइक एंड शेयर करना आप ना भूलें और आप Life Experience Education चैनल के साथ जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी करें। साथ ही में हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स हैं, इंस्टाग्राम, Facebook Page है, Telegram Channel है Life Experience Education नाम से, और आप यहाँ पर हमें भी फॉलो कर सकते हैं। Thank you.